खिड़की में एक सुंदर पौधा लटका हुआ था। There was a beautiful plant hanging in the window. खिड़की में एक सुंदर पौधा लटका हुआ था। There was a beautiful plant hanging in the window. कपड़े सूखने के लिए बाहर लटके हुए हैं। The clothes are hanging outside to dry. कपड़े सूखने के लिए बाहर लटके हुए हैं। The clothes are hanging outside to dry. क्या आप इस सामान पर मुझे छूट दे सकते हैं? Can you give me a discount on this item? क्या आप इस सामान पर मुझे छूट दे सकते हैं? Can you give me a discount on this item? नए फ़ोन का दाम बहुत अधिक है। The price of the new phone is very high. नए फ़ोन का दाम बहुत अधिक है। The price of the new phone is very high. आपने इन जूतों के लिए कितना भुगतान किया? How much did you pay for these shoes? आपने इन जूतों के लिए कितना भुगतान किया? How much did you pay for these shoes? पुराना पुल अब भी मजबूत खड़ा है। The old bridge is still standing strong. पुराना पुल अब भी मजबूत खड़ा है। The old bridge is still standing strong. मेरे दादा ने मुझे पुरानी कहानियाँ सुनाई। My grandfather told me old stories. मेरे दादा ने मुझे पुरानी कहानियाँ सुनाई। My grandfather told me old stories. इस गांव में पुरानी परंपराओं का पालन अब भी किया जाता है। The old traditions are still followed in this village. इस गांव में पुरानी परंपराओं का पालन अभी भी किया जाता है। The old traditions are still followed in this village. वह हमेशा अपनी पुरानी नौकरी के बारे में बात करता है। He is always talking about his old job. वह हमेशा अपनी पुरानी नौकरी के बारे में बात करता है। He is always talking about his old job. बुजुर्ग ने मुझे समझदारी भरी सलाह दी। The old man gave me wise advice. बुजुर्ग ने मुझे समझदारी भरी सलाह दी। The old man gave me wise advice. यह पेंटिंग एक पुराने कलाकार की है। This painting is from an old artist. यह पेंटिंग एक पुराने कलाकार की है। This painting is from an old artist. उसने भारी वजन आसानी से उठा लिया। He lifted the heavy weight easily. उसने भारी वजन आसानी से उठा लिया। He lifted the heavy weight easily. उसने शेयर बाजार में भारी निवेश किया। He made a heavy investment in the stock market. उसने शेयर बाजार में भारी निवेश किया। He made a very investment in the stock market.
भारी बर्फबारी ने सड़कों को ब्लॉक कर दिया। The heavy snowfall blocked the roads. भारी बर्फबारी ने सड़कों को ब्लॉक कर दिया। The heavy snowfall blocked the roads. उसने अपनी गर्दन के चारों ओर एक भारी चेन पहनी। He wore a heavy chain around his neck. उसने अपनी गर्दन के चारों ओर एक भारी चेन पहनी। He wore a heavy chain around his neck. Pants के घुटने में एक छोटा सा फटा हुआ जगह है। The pants have a small tear at the knee. Pants के घुटने में एक छोटा सा फटा हुआ जगह है। The pants have a small tear at the knee. ये पैंट्स हल्के कपड़े से बनी है। These pants are made of light weight fabric. ये पैंट्स हल्के कपड़े से बनी है। These pants are made of light weight fabric. उसे बाहर जाने से पहले अपनी पैंट्स इस्त्री करनी है। She needs to iron her pants before going out. उसे बाहर जाने से पहले अपनी पैंट्स इस्त्री करनी है। She needs to iron her pants before going out. वह स्कर्ट्स की तुलना में पैंट्स पहनना पसंद करती है। She prefers wearing pants over skirts. वह स्कर्ट्स की तुलना में पैंट्स पहनना पसंद करती है। She prefers wearing pants over skirts. उसने अपनी पैंट को गीला होने से बचाने के लिए चढ़ा लिया। He rolled up his pants to avoid getting them wet. उसने अपनी पैंट्स को गीला होने से बचाने के लिए चढ़ा लिया। He rolled up his pants to avoid getting them wet. उसने अपनी पैंट्स को गिरने से रोकने के लिए बेल्ट पहनी। She wore a belt to keep her pants from falling. उसने अपनी पैंट्स को गिरने से रोकने के लिए बेल्ट पहनी। She wore a belt to keep her pants from falling. उसके बाल लंबे और सीधे हैं। She has long and straight hair. उसके बाल लंबे और सीधे हैं। She has long and straight hair. जैसे जैसे वह बड़ा हो रहा है उसके बाल गिर रहे हैं। He is losing his hair as he gets older. जैसे जैसे वह बड़ा हो रहा है उसके बाल गिर रहे हैं। He is losing his hair as he gets old. वह अपने घुंघराले बालों के लिए एक खास शैम्पू का उपयोग करता है। He uses a special shampoo for his curly hair. वह अपने घुंघराले बालों के लिए एक खास शैम्पू का उपयोग करता है। He uses a special shampoo for his curly hair. उसके बाल कटवाने के बाद बहुत अच्छे लग रहे हैं। His hair looks great after the hair cut. उसके बाल कटवाने के बाद बहुत अच्छे लग रहे हैं। His hair looks great after the hair cut.
उम्र के साथ उसके बाल सफ़ेद हो रहे हैं। His hair is getting grey with age. उम्र के साथ उसके बाल सफ़ेद हो रहे हैं। His hair is getting grey with age. उसने अपने चेहरे पर ठंडी हवा का एहसास किया। She felt the cool breeze on her face. उसने अपने चेहरे पर ठंडी हवा का एहसास किया। She felt the cool breeze on her face. हमें कुछ ताजगी भरी हवा के लिए खिड़कियाँ खोलनी चाहिए। We need to open the windows to let in some fresh air. हमें कुछ ताजगी भरी हवा के लिए खिड़कियाँ खोलनी चाहिए। We need to open the window to let in some fresh air. Sofa को नए कवर की ज़रूरत है। The sofa needs a new cover. Sofa को नए कवर की ज़रूरत है। The sofa needs a new cover. हमें पेंट करने से पहले टेबल को ढकना पड़ेगा। We need to cover the table before painting. हमें पेंट करने से पहले टेबल को ढकना पड़ेगा। We need to cover the table before painting. Laptop को खरोंच से बचाने के लिए एक कवर चाहिए। The laptop needs a cover to avoid scratches. Laptop को खरोंच से बचाने के लिए एक कवर चाहिए। The laptop needs a cover to avoid scratches. उन्होंने बगीचे को पक्षियों से बचाने के लिए जाल से ढक दिया। They covered the garden with a net to keep out birds. उन्होंने बगीचे को पक्षियों से बचाने के लिए जाल से ढक दिया। They covered the garden with a net to keep out birds. कृपया केक को ढक्कन से ढक दें ताकि वह सूखा ना हो। Please cover the cake with a lid so it does not dry out. कृपया केक को ढक्कन से ढक दें ताकि वह सूखा Please cover the cake with a lid so it does not dry out. मुझे खट्टे की बजाय मीठा पसंद है। I prefer sweet over sour. मुझे खट्टे की बजाय मीठा पसंद है। I prefer sweet over sour. फूलों की मीठी सुगंध ने कमरे को भर दिया। The sweet fragrance of flowers filled the room. फूलों की मीठी सुगंध ने कमरे को भर दिया। The sweet fragrance of flowers filled the room. हम अभी मीटिंग शुरू नहीं कर सकते। We can't start the meeting just yet. हम अभी मीटिंग शुरू नहीं कर सकते। We can't start the meeting just yet. उसने ईमेल का जवाब अभी तक नहीं दिया है। He has not replied to the email yet. उसने ईमेल का जवाब अभी तक नहीं दिया है। He has not replied to the email yet. उसने अभी तक निर्णय नहीं लिया है। She has not decided yet. उसने अभी तक निर्णय नहीं लिया है। She has not decided yet.
मैंने रिपोर्ट अभी तक पूरी नहीं की है। I have not finished the report yet. मैंने रिपोर्ट अभी तक पूरी नहीं की है। I have not finished the report yet. उसने एक तेज आवाज़ सुनी और देखा कि गुब्बारा फट गया। She heard a loud noise and saw a balloon burst. उसने एक तेज आवाज़ सुनी और देखा कि गुब्बारा फट गया। She heard a loud noise and saw a balloon burst. कपड़ा बहुत पुराना है और फटने लगा है। The fabric is too old and is starting to tear. कपड़ा बहुत पुराना है और फटने लगा है। The fabric is too old and is starting to tear. क्या आप इस कुर्सी को उठा सकते हैं? Can you lift this chair? क्या आप इस कुर्सी को उठा सकते हैं? Can you lift this chair? वह जिम में वजन उठाने में सक्षम था। He was able to lift the weights at the gym. वह जिम में वजन उठाने में सक्षम था। He was able to lift the weights at the gym. हमें फर्श को साफ करने से पहले फर्नीचर उठाना होगा। We need to lift the furniture before we clean the floor. हमें फर्श को साफ करने से पहले फर्नीचर उठाना होगा। We need to lift the furniture before we clean the floor. उन्हें रोशनी आने के लिए पर्दे उठाने पड़े। They had to lift the curtains to let in the light. उन्हें रोशनी आने से पहले पर्दे उठाने पड़े। They had to lift the curtains to let in the light. हमें छत की दरार की मरम्मत करनी होगी। We need to repair the crack in the ceiling. हमें छत की दरार की मरम्मत करनी होगी। We need to repair the crack in the ceiling. Pipe की दरार को तुरंत ध्यान देने की ज़रूरत है। The crack in the pipe needs immediate attention. Pipe की दरार को तुरंत ध्यान देने की ज़रूरत है। The crack in the pipe needs immediate attention. भूकंप के बाद दरार चौड़ी हो गई। The crack widened after the earthquake. भूकंप के बाद दरार चौड़ी हो गई। The crack widened after the earthquake. उसने दरार को एक फ्रेम से छिपाने की कोशिश की। He tried to hide the crack with a frame. उसने दरार को एक फ्रेम से छिपाने की कोशिश की। He tried to hide the crack with a frame. मेरी शर्ट का एक बटन खो गया। I lost a button from my shirt. मेरी शर्ट का एक बटन खो गया। I lost a button from my shirt. Remote का बटन फंस गया है। The button on the remote is stuck. Remote का बटन फंस गया है। The button on the remote is stuck. उसने अपनी दराज में खोया हुआ बटन ढूंढ लिया। She found the missing button in her drawer. उसने अपनी दराज में खोया हुआ बटन ढूंढ लिया। She found the missing button in her drawer. इसे चालू करने के लिए बटन को एक बार दबाएं। Push the button once to turn it on. इसे चालू करने के लिए बटन को एक बार दबाएं।
Push the button once to turn it on. उसने सुई और धागे से बटन ठीक किया। He fixed the button with a needle and thread. उसने सुई और धागे से बटन ठीक किया। He fixed the button with a needle and thread. उसने मेरे जन्मदिन पर मुझे एक सुंदर घड़ी भेंट की। He gifted me a beautiful watch for my birthday. उसने मेरे जन्मदिन पर मुझे एक सुंदर घड़ी भेंट की। He gifted me a beautiful watch for my birthday. घड़ी का पट्टा चमड़े का है। The watch has a leather strap. घड़ी का पट्टा चमड़े का है। The watch has a leather strap. वह हमेशा समय का ध्यान रखने के लिए घड़ी पहनती है। She always wears a watch to keep track of time. वह हमेशा समय का ध्यान रखने के लिए घड़ी पहनती है। She always wears a watch to keep track of time. उसने सबको अपनी नई घड़ी दिखाई। He showed off his new watch to everyone. उसने सबको अपनी नई घड़ी दिखाई। He showed off his new watch to everyone. उसने पुरानी गुफा में एक छिपा हुआ खजाना खोज लिया। She discovered a hidden treasure in the old cave. उसने पुरानी गुफा में छिपा हुआ खजाना खोज लिया। She discovered a hidden treasure in the old cave. उसने धब्बे हटाने के लिए आईना साफ किया। She cleaned the mirror to remove the smudges. उसने धब्बे हटाने के लिए आईना साफ किया। She cleaned the mirror to remove the smudges. उसने आईने पर एक खरोंच देखी। She noticed a scratch on the mirror. उसने आईने पर एक खरोंच देखी। She noticed a scratch on the mirror. Car घर के पीछे पार्क की गई थी। The car was parked behind the house. Car घर के पीछे पार्क की गई थी। The car was parked behind the house. दीवार के पीछे से एक तेज आवाज़ आ रही थी। There was a loud noise coming from behind the wall. दीवार के पीछे से एक तेज आवाज़ आ रही थी। There was a loud noise coming from behind the wall. उसने पर्दों के पीछे कुछ अजीब देखा। He noticed something strange behind the curtains. उसने पर्दों के पीछे कुछ अजीब देखा। He noticed something strange behind the curtains. उसने देखा कि कोई उसका पीछा तो नहीं कर रहा। She looked behind to see if anyone was following her. उसने देखा कि कोई उसका पीछा तो नहीं कर रहा। She looked behind to see if anyone was following her.
खजाना पुरानी पेड़ के पीछे दबा हुआ था। The treasure was buried behind the old tree. खजाना पुरानी पेड़ के पीछे दबा हुआ था। The treasure was buried behind the old tree. सभी के जाने के बाद कमरा खाली था। The room was empty after everyone left. सभी के जाने के बाद कमरा खाली था। The room was empty after everyone left. उसने खाली बॉक्स में निराशा के साथ देखा। She looked into the empty box with disappointment. उसने खाली बॉक्स में निराशा के साथ देखा। She looked into the empty box with disappointment. छुट्टियों से लौटने पर घर खाली लग रहा था। The house seemed empty when she returned from vacation. छुट्टियों से लौटने पर घर खाली लग रहा था। The house seemed empty when she returned from vacation. खाली बोतल फर्श पर लुढ़क गई। The empty bottle rolled across the floor. खाली बोतल फर्श पर लुढ़क गई। The empty bottle rolled across the floor. ऊपर से शहर की बत्तियाँ सितारों जैसी लगती हैं। From above the city lights look like stars. ऊपर से शहर की बत्तियाँ सितारों जैसी लगती हैं। From above the city lights look like stars. उसने यात्रा के लिए अपने मोजे पैक करना भूल गया। He forgot to pack his socks for the trip. उसने यात्रा के लिए अपने मोजे पैक करना भूल गया। He forgot to pack his socks for the trip. उसने मेरे लिए एक जोड़ी मोजे बुने। She knitted a pair of socks for me. उसने मेरे लिए एक जोड़ी मोजे बुने। She knitted a pair of socks for me. Sweater में छेद बड़ा होता जा रहा है। The hole in the sweater is getting bigger. Sweater में छेद बड़ा होता जा रहा है। The hole in the sweater is getting bigger. उसने गलती से कागज़ में छेद कर दिया। He accidentally put a hole in the paper. उसने गलती से कागज़ में छेद कर दिया। He accidentally put a hole in the paper. Cycle की चेन को तेल लगाने की ज़रूरत है। The bicycle chain needs to be oiled. Cycle की चेन को तेल लगाने की ज़रूरत है। The bicycle chain need to be oiled. Chain बहुत टाइट थी और इसे ठीक करने की ज़रूरत थी। The chain was too tight and needed adjustment. Chain बहुत टाइट थी और इसे ठीक करने की ज़रूरत थी। The chain was too tight and needed adjustment. दरवाज़ा खुलने पर उसे हवा का झोंका महसूस हुआ। She felt a rush of air as the door opened. दरवाज़ा खुलने पर उसे हवा का झोंका महसूस हुआ। She felt a rush of air as the door opened. Truck शहर की ओर जाते समय खराब हो गया। The truck broke down on the way to the city. Truck शहर की ओर जाते समय खराब हो गया। The truck broke down on the way to the city.
पैकेज का वजन पाँच किलोग्राम है। The weight of the package is five kilograms. Package का वजन पाँच किलोग्राम है। The weight of the package is five kilograms. छुट्टी के बाद उसका वजन बढ़ गया। He gained weight after the holiday. छुट्टी के बाद उसका वजन बढ़ गया। He gained weight after the holiday. वह व्यायाम के माध्यम से वजन कम करने की कोशिश कर रही है। She is trying to lose weight through exercise. वह व्यायाम के माध्यम से वजन कम करने की कोशिश कर रही है। She is trying to lose weight through exercise. मुझे अपने कमरे के लिए एक छोटा टेबल चाहिए। I need a small table for my room. मुझे अपने कमरे के लिए एक छोटा टेबल चाहिए। I need a small table for my room. उसने अपनी कलाई पर एक छोटा कंगन पहना। She wore a small bracelet on her wrist. उसने अपनी कलाई पर एक छोटा कंगन पहना।
She wore a small bracelet on her wrist. छोटी नाव पानी पर धीरे धीरे तैर रही थी। The small boat floated gently on the water. छोटी नाव पानी पर धीरे धीरे तैर रही थी। The small boat floated gently on the water.
यह इमारत बाकी इमारतों से लंबी है। The building is taller than the others. यह इमारत बाकी इमारतों से लंबी है। The building is taller than the others. उसने पार्टी में लंबी ड्रेस पहनी थी। She wore a long dress to the party. उसने पार्टी में लंबी ड्रेस पहनी थी। She wore a long dress to the party. उसने पार्टी के लिए अपने खुद के डिज़ाइन का कपड़ा पहना। She wore her own design for the party. उसने पार्टी के लिए अपने खुद के डिज़ाइन का कपड़ा पहना। She wore her own design for the party. मैं अपनी खुद की किताब लिखना चाहता हूँ। I want to write my own book. मैं अपनी खुद की किताब लिखना चाहता हूँ। I want to write my own book. उसे अपनी खुद की शौक पसंद है। She enjoys her own hobbies. उसे अपनी खुद की शौक पसंद है। She enjoys her own hobbies. Gate खोलने के लिए आपको एक चाबी की ज़रूरत है। You need a key to open the gate. Gate खोलने के लिए आपको एक चाबी की ज़रूरत है। You need a key to open the gate. हमारे पास आपातकाल के लिए एक साइड गेट है। We have a side gate for emergencies. हमारे पास आपातकाल के लिए एक साइड गेट है। We have a side gate for emergencies. वह अपने दोस्त के लिए गेट पर इंतज़ार कर रहा है। He is waiting at the gate for his friend. वह अपने दोस्त के लिए गेट पर इंतज़ार कर रहा है। He is waiting at the gate for his friend. सुनिश्चित करें कि आप जाने से पहले गेट ठीक से बंद हो। Make sure the gate is properly closed before you leave. सुनिश्चित करें कि आप जाने से पहले गेट ठीक से बंद हो। Make sure the gate is properly closed before you leave. घर में दीमक लग गई है। The house is infested with termites. घर में दीमक लग गई है। The house is infested with termites. मक्खियाँ खाने के चारों ओर भिनभिना रही है। The flies are buzzing around the food. मक्खियाँ खाने के चारों ओर भिनभिना रही है। The flies are buzzing around the food. उसे रात को झींगुर की आवाज़ पसंद नहीं है। She hates the sound of crickets at night. उसे रात को झींगुर की आवाज़ पसंद नहीं है। She hates the sound of crickets at night. उसने अपने अंगूठे से नक्शे की ओर इशारा किया। He pointed his finger at the map. उसने अपने अंगूठे से नक्शे की ओर इशारा किया। He pointed his finger at the map. उसने मेरे विचार के लिए मुझे अंगूठा दिखाया। He gave me a thumbs up for my idea. उसने मेरे विचार के लिए मुझे अंगूठा दिखाया। He gave me a thumbs up for my idea. उसने पैसे की गिनती अपनी अंगुलियों से की। He counted the money with his fingers. उसने पैसे की गिनती अपनी अंगुलियों से की। He counted the money with his fingers. मैंने सब्जियाँ काटते समय अपनी अंगुली को गलती से काट लिया। I accidentally cut my finger while chopping vegetables. मैंने सब्जियाँ काटते समय अपनी अंगुली को गलती से काट लिया। I accidentally cut my finger while chopping vegetables. चोट लगने के बाद उसे अपनी अंगुली को पट्टी करनी पड़ी। She had to bandage her finger after the injury. चोट लगने के बाद उसे अपनी अंगुली को पट्टी करनी पड़ी। She had to bandage her finger after the injury. उसने किसी को बुलाने के लिए अपनी अंगुलियों से इशारा किया। He gestured with his fingers to call someone. उसने किसी को बुलाने के लिए अपनी अंगुलियों से इशारा किया। He gestured with his fingers to call someone. उसने अपनी जांच के दौरान पाइप में लीक पाया। He found a leak in the pipe during his inspection. उसने अपनी जांच के दौरान पाइप में लीक पाया। He found a leak in the pipe during his inspection. Pipe मलबे से अटकी हुई थी। The pipe was clogged with debris. Pipe मलबे से अटकी हुई थी। The pipe was clogged with debris. शहर ने मुख्य चौक में एक महोत्सव आयोजित किया। The city held a festival in the main square. शहर ने मुख्य चौक में एक महोत्सव आयोजित किया। The city held a festival in the main square. उसने अपने दोस्त से शहर के चौक पर मुलाकात की। She met her friends at the town square. उसने अपने दोस्त से शहर के चौक पर मुलाकात की। She met her friends at the town square.
बाजार के दिन चौक लोगों से भरा हुआ था। The square was crowded with people during the market day. बाजार के दिन चौक लोगों से भरा हुआ था। The square was crowded with people during the market day. उन्होंने चौक के मध्य में एक मूर्ति स्थापित की। They placed a statue in the middle of the square. उन्होंने चौक के मध्य में एक मूर्ति स्थापित की। They placed a statue in the middle of the square. उसने अलविदा कहने के लिए अपने हाथ को हिलाया। He waved his hand to say goodbye. उसने अलविदा कहने के लिए अपने हाथ को लहराया। He waved his hand to say goodbye. मेरे हाथ बगीचे में काम करने से गंदे हो गए हैं। My hands are dirty from working in the garden. मेरे हाथ बगीचे में काम करने से गंदे हो गए हैं। My hands are dirty from working in the garden. उसने अपने चेहरे को पोंछने के लिए रुमाल का उपयोग किया। He used a handkerchief to wipe his face. उसने अपने चेहरे को पोंछने के लिए रुमाल का उपयोग किया। He used a handkerchief to wipe his face. उसने अपने बैग में हाथ डालकर चाबी खोजी। She found the key in her bag by hand. उसने अपने बैग में हाथ डालकर चाबी खोजी। She found the key in her bag by hand. उसने स्कार्फ को हाथ से बुना। She knitted the scarf by hand. उसने स्कार्फ को हाथ से बुना। She knitted the scarf by hand. क्या आप पार्टी से पहले उपहार छुपा सकते हैं? Can you hide the gift before the party? क्या आप पार्टी से पहले उपहार छुपा सकते हैं? Can you hide the gift before the party? चोर झाड़ियों के पीछे छुप गया। The thief hid behind the bushes. चोर झाड़ियों के पीछे छुप गया। The thief hid behind the bushes. उन्होंने चाबी डोरमैट के नीचे छुपा दी। They hid the key under the doormat. उन्होंने चाबी डोरमैट के नीचे छुपा दी। They hid the key under the doormat. आप सच्चाई को हमेशा के लिए नहीं छुपा सकते। You can't hide the truth forever. आप सच्चाई को हमेशा के लिए नहीं छुपा सकते। You can't hide the truth forever. वह अपना पैसा सुरक्षित स्थान पर छुपाता है। He hides his money in a safe place. वह अपना पैसा सुरक्षित स्थान पर छुपाता है। He hides his money in a safe place. मैंने गलती से ईमेल गलत व्यक्ति को भेज दिया। I accidentally sent the email to the wrong person. मैंने गलती से ईमेल गलत व्यक्ति को भेज दिया। I accidentally sent the email to the wrong person. वह गलती से गलत पते पर पहुंच गया। He arrived at the wrong address by mistake. वह गलती से गलत पते पर पहुंच गया। He arrived at the wrong address by mistake.
उसने गलती से एक ही सामान के लिए दो बार भुगतान कर दिया। He paid twice for the same item by mistake. उसने गलती से एक ही सामान के लिए दो बार भुगतान कर दिया। He paid twice for the same item by mistake. वह गलती से गलत कमरे में चला गया। He accidentally walked into the wrong room. वह गलती से गलत कमरे में चला गया। He accidentally walked into the wrong room. उसने बर्तन का ढक्कन हटा दिया। She removed the cover from the pot. उसने बर्तन का ढक्कन हटा दिया। She removed the cover from the pot. उसने सोफे को सुरक्षित रखने के लिए एक कवर डाला। She put a cover on the sofa to protect it. उसने सोफे को सुरक्षित रखने के लिए एक कवर डाला। He put a cover on the sofa to protect it. नींद दिमाग के स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है। Sleep is crucial for brain health. नींद दिमाग के स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है। Sleep is crucial for brain health. यहाँ का खाना बहुत स्वादिष्ट है। The food here is very delicious. यहाँ का खाना बहुत स्वादिष्ट है। The food here is very delicious. मेरे पास इस कार्य को समाप्त करने के लिए बहुत कम समय है। I have very little time to finish this task. मेरे पास इस कार्य को समाप्त करने के लिए बहुत कम समय है। I have very little time to finish this task. वह गिटार बजाने में बहुत अच्छा है। He is very good at playing the guitar. वह गिटार बजाने में बहुत अच्छा है। He is very good at playing the guitar. मैं आपकी मदद के लिए बहुत आभारी हूँ। I am very grateful for your help. मैं आपकी मदद के लिए बहुत आभारी हूँ। I am very grateful for your help. गिलास गिर गया और टुकड़ों में टूट गया। The glass fell and broke into pieces. गिलास गिर गया और टुकड़ों में टूट गया। The glass fell and broke into pieces. मरीज की स्थिति तेजी से बिगड़ गई। The patient's condition broke down rapidly. मरीज की स्थिति तेजी से बिगड़ गई। The patient's condition broke down rapidly. उसने गर्म रखने के लिए अपने गले के चारों ओर एक दुपट्टा लपेटा। She wrapped a scarf around her neck to keep warm. उसने गर्म रखने के लिए अपने गले के चारों ओर एक दुपट्टा लपेटा। She wrapped a scarf around her neck to keep warm. उसने पार्टी में अपना पसंदीदा दुपट्टा खो दिया। She lost her favourite scarf at the party. उसने पार्टी में अपना पसंदीदा दुपट्टा खो दिया। She lost her favourite scarf at the party.
उसने गर्मी के मौसम के लिए एक हल्का दुपट्टा चुना। She chose a light scarf for the summer season. उसने गर्मी के मौसम के लिए एक हल्का दुपट्टा चुना। She chose a light scarf for the summer season. उसने सजावट के लिए अपने बैग पर दुपट्टा बांध दिया। She tied the scarf to her bag for decoration. उसने सजावट के लिए अपने बैग पर दुपट्टा बांध दिया। She tied the scarf to her bag for the decoration. उसने अपने कपड़े एक बड़े बैग में पैक किए। She packed her clothes in a large bag. उसने अपने कपड़े एक बड़े बैग में पैक किए। She packed her clothes in a large bag. उसका बैग किताबों और कागजात से भरा हुआ था। Her bag was full of books and papers. उसका बैग किताबों और कागजात से भरा हुआ था। Her bag was full of books and papers. School bag बच्चे के लिए बहुत भारी था। The school bag was too heavy for the child. School bag बच्चे के लिए बहुत भारी था। The school bag was too heavy for the child. Bag बहुत बड़ा है जिसे विमान में ले जाना मुश्किल है। The bag is too bulky to carry on a plane. Bag बहुत बड़ा है जिसे विमान में ले जाना मुश्किल है। The bag is too bulky to carry on a plane. उन्होंने अपने लिविंग रूम के लिए एक बहुत बड़ा टीवी खरीदा। They bought a very big TV for their living room. उन्होंने अपने लिविंग रूम के लिए एक बहुत बड़ा टीवी खरीदा। They bought a very big TV for their living room. Concert hall बहुत बड़ा है और हजारों लोगों को समेट सकता है। The concert hall is very big and can hold thousands of people.
Translate it. अभी नहीं। इसका आंसर आप कमेंट्स में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो please like, subscribe and share ज़रूर करें। Thank you.